अब यहाँ पर मैं देखो यार एक छोटा सा तुक्का मारने के लिए अपना एग्जिस्टिंग लॉजिक का यूज़ करूँगा कि एक्सप्लिसिट यानी कि बाहर और इम्प्लिसिट मतलब अंदर। कैसे? एक्सप्लिसिट में एक्स का मतलब हमेशा होता है, जिसकी तुम्हारी एक्स होगी तो वो हमेशा बाहर जा चुकी है। सिमिलरली एक्सपोर्ट है तो एक्सपोर्ट मतलब भी होता है सामान का बाहर जाना। हे कॉमर्शियंस, तो आज की वीडियो में हम लोग economics का मॉक टेस्ट सॉल्व करने वाले हैं। और आज हम जैसे कि हमने अकाउंट्स की वीडियो में किया था, इस बार भी हम लोग 50 क्वेश्चंस प्लस यहाँ पर सॉल्व करने वाले हैं, मतलब 50 क्वेश्चंस ही रहेंगे बेसिकली। एंड यहाँ पर देखेंगे कि यार ये क्वेश्चंस कैसे आते हैं, कैसे हमारे एग्जाम्स में रिपीट हो सकते हैं। एंड यहाँ पर सारे क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर से उठाए हैं, तो यहाँ पर कोई भी दिक्कत आपको नहीं जाएगी। इसके पहले अगर आपको अकाउंट्स देखना हो तो अकाउंट्स का भी मॉक टेस्ट हमने बना करके रखा है, जिसकी मैं बात कर रहा हूँ। वहाँ पर भी 50 क्वेश्चन सॉल्व करवाए थे और ऐसे हम हर सब्जेक्ट के यहाँ पर 50 क्वेश्चन सॉल्व करवाने वाले हैं, यानी कि सबके मॉक टेस्ट आपको मिलने वाले हैं। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड शेयर करो अपने दोस्तों को, ताकि उनको भी ये फ्री कॉन्टेंट अवेलेबल हो। ठीक। अब हमारा सबसे पहला क्वेश्चन आता है, that is in economics scarcity refers to a situation when, यानी कि स्कैरसिटी किसको बोला जाता है। तो स्कैरसिटी मेरी तब होती है जब मेरी जो डिमांड होती है वो बहुत ज़्यादा हो जाती है, जिसके कारण मार्केट में जितने भी रिसोर्सेज है उसमें कमी आ जाती है, स्कैरसिटी आ जाती है और सप्लाई मेरी कम है। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग ऑप्शन देख लेते हैं। तो demand of goods exceeds its supply, supply of goods exceeds its demand, supply of goods is equal. तो देखो यार बोथ ए एंड बी। अब यहाँ पर इक्वल तो हो नहीं सकता, वरना स्कैरसिटी आएगी कैसे। सप्लाई ज़्यादा होगी, डिमांड कम होगी, तो स्कैरसिटी कभी आ ही नहीं सकती, क्योंकि मिल रहा है ना, फ्री का मिल रहा है। बट अगर मैं demand for goods exceeds its supply की बात करता हूँ तो ये बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि मेरा डिमांड बहुत ज़्यादा है, सप्लाई बिल्कुल कम है। अब यहाँ पर आगे बढ़ते हैं तो आ जाता है dash is a system in which people earn a livelihood to fulfil their wants. तो यहाँ पर देखो बहुत ही ईजी है ये, ये हमारा अब्रॉड आ जाता है, मार्केट आ जाता है, इकोनॉमी या फिर विलेज। अब्रॉड और विलेज तो देखो यार यहाँ पर हो ही नहीं सकता, क्योंकि दोनों एक ही कैटेगरी में आते हैं। बट अगर मैं मार्केट और इकोनॉमी में हल्का सा कंफ्यूज हो सकता हूँ, बट अगर आपने हल्का सा भी थोड़ा सा भी कॉन्सेप्ट पढ़ा होगा तो आप समझ जाओगे कि economy is the right answer, क्योंकि इकोनॉमी एक ऐसा सिस्टम होता है जहाँ पर सब लोग कमाते हैं और फिर वो अपने वांट्स को फुलफिल करते हैं। मार्केट में ऐसे नहीं होता, मार्केट का मतलब होता है जहाँ पर बाय और सेल होता है चीज़ें। ठीक है, आगे बढ़ते हैं तो जाता है dash is the problem which is concern with the distribution of national income among those who have help to produce it. यानी कि अब यहाँ पर एक ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है जहाँ पर हम डिस्ट्रीब्यूट करते हैं नेशनल इनकम को जिनने उनको बनाने में हेल्प करी है, यानी कि बेसिकली यहाँ पर फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन की बात की जा रही है। तो यहाँ पर अगर हमको नेशनल इनकम को डिस्ट्रीब्यूट करना है तो किस चीज़ से एसोसिएटेड होगा, how to produce, what to produce, why to produce and for whom to produce. Why to produce तो हो नहीं सकता क्योंकि ऐसा कुछ होता नहीं है। how to produce में टेक आता है कि भाई कौन सी टेक्निक यहाँ पर यूज़ की गई है। व्हाट टू प्रोड्यूस में आता है कि भाई क्या प्रोड्यूस करना है, पर होम टू प्रोड्यूस यानी कि किसके लिए प्रोड्यूस करना है। तो यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन होता है, तो whom to produce is your right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आ जाता है, that is if a consumer is in equilibrium, अगर वो बंदा इक्विलिब्रियम पर है, consuming one commodity, how he will respond to the fall in price of the commodity. देखो यार, अगर एक ही हमारा बंदा है, ठीक है, एक बंदा है यहाँ पर, उसकी मैं तस्वीर बनाता हूँ, ये एक ही बंदा है जिसने क्या किया है, इक्विलिब्रियम पे था, मज़े से खा पी रहा था। अब हुआ क्या कि जब ये मोमोज लेने के लिए गया तो वहाँ पर उसका जो प्राइस है वो कम हो गया, मोमोज का प्राइस गिर गया। अब ये क्या करेगा उस कमोडिटी का, डिक्रीज करेगा अपना कंजम्पशन, इंक्रीज करेगा, कंजम्पशन कांस्टेंट हो जाएगा। सोचो अगर तुम्हारे पास पचास रुपए के मोमोज मिलते थे, अब वो बीस रुपए के मिल रहे हैं, तो तुम ऑफकोर्स सी बात है आप एक प्लेट की जगह दो प्लेट मोमोज खाओगे और यहाँ पर इंक्रीज कर दोगे कंजम्पशन को, तो इंक्रीज द कंजम्पशन बिल्कुल राइट आंसर हो जाता है। फिफ्थ पे चलते हैं, utility is same as usefulness. Which of the below options fits the given statement? Always true, partial to, false and incomplete. तो यहाँ पर देखो सबसे पहले समझना पड़ेगा यूटिलिटी का मतलब क्या होता है। यूटिलिटी का मतलब अगर मैं सिंपल टर्म्स में बोलूँ तो सेटिस्फैक्शन होता है, आप कितने सेटिस्फाइड होते हो। और यूजफुलनेस का मतलब होता है कि वो आपके यूज़ में आ रहा है, यानी कि अच्छा चीज़ है। जैसे कि फॉर एग्जांपल आप पढ़ाई कर रहे हो, तो अगर यहाँ पर हम एक सिचुएशन लेकर के चलते हैं, तो अगर आप पढ़ाई करते हो तो पढ़ाई एक अच्छी चीज़ है, वो आपके बहुत काम की है, बट क्या आप उससे सेटिस्फाइड होते हो? कभी सेटिस्फाइड नहीं होते, कभी मज़ा नहीं आता। तो यहाँ पर यूटिलिटी और यूजफुलनेस कभी भी सेम नहीं होते हैं। इसका एक और एग्जाम्पल लेकर के चलो कि फॉर एग्जांपल आपको क्या पसंद है, आपको कॉफ़ी बहुत ज़्यादा पसंद है, आप रोज़ सुबह उठ करके कॉफ़ी पीते हो, पर कॉफ़ी में कितना ज़्यादा कैफीन होता है, तो वो आपके, आपको सेटिस्फाई तो कर रही है पर उतनी यूज़फुल नहीं है। अल्कोहल लेकर के चल सकते हो, अल्कोहल यूज़फुल नहीं पर बहुत सेटिस्फाई करता है। तो यहाँ पर फॉल्स जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट आता है in case of a single commodity, अगर एक सिंगल कमोडिटी है तो कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में कब होगा? तो देखो यहाँ पर इसका फॉर्मूला आप थोड़ा सा पढ़ के आना पड़ेगा, इसको अपन ऐसे तुक्का नहीं लगा सकते। पर M U X equals to M U M बिल्कुल नहीं होगा, P X upon P Y बिल्कुल नहीं होगा, M U X upon P X equals to M U M, ये हो सकता है और एक ये हो सकता है। तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन हमारा ए आ जाता है, पर ए जितने भी लोगों ने मार्क किया वो बिल्कुल गलत है, क्योंकि सच में जो राइट आंसर है that is B, that is M U X upon P X equals to M U M. ठीक है, ये एक बार पढ़ लेना तो ईजी लगेगा। नेक्स्ट पे चलते हैं। When price elasticity of demand E D is equal to infinity, यानी कि मेरा ई डी जो है इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड वो बिल्कुल इन्फिनिटी पर है, तो यहाँ पर इसका मतलब क्या है? परफेक्टली इलास्टिक डिमांड है, परफेक्टली इनइलास्टिक डिमांड है, यूनिटरी इलास्टिक डिमांड है, more than unitary elastic demand. तो ये तो कुछ होता ही नहीं है। अगर मैं यूनिटरी की बात करूँ, यूनिटरी नहीं हो सकता, क्योंकि यूनिटरी मतलब होता है इक्वल्स टू वन, तो यहाँ पर ये भी नहीं हो सकता। इनइलास्टिक क्यों ही होगी? क्योंकि वो इन्फिनिटी टाइम्स है, इसका मतलब समझ रहे हो ना, वो इन्फिनिटी टाइम्स बढ़ रहा है, तो यहाँ पर परफेक्टली इलास्टिक डिमांड जो है वो बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन हो जाता है।
अब यहाँ पर और क्वेश्चन आएंगे प्राइस इलास्टिसिटी पर। तो यहाँ पर एट्थ क्वेश्चन हम देख रहे हैं। तो अगर एक जो गुड है उसका जो प्राइस है, if a 10% rise, uh, in price of good X leads to 20% fall in its quantity demanded, then its elasticity of demand is. तो यहाँ पर देखो 10% अगर राइज हो रहा है, uh, एक सेकेंड, बैटरी बिल्कुल कम बची है, और 20% जो है वो नीचे फॉल हो रहा है हमारा डिमांड, यानी कि प्राइस हमारा जो है वो 10% से बढ़ रहा है तो 20% क्वांटिटी डिमांडेड फॉल हो रही है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, तो इसका बिल्कुल ही बिल्कुल करेक्ट आंसर अगर मैं आपको बताऊँ तो क्या होगा वो, that is elastic, inelastic, unitary elastic, perfectly elastic. यहाँ पर जो इलास्टिक है that will be the right option here. पर भैया ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि यहाँ पर देखो यार हमेशा जो प्राइस और क्वांटिटी होती है उसमें हमेशा एक, मतलब प्राइस और डिमांड जो होता है उसमें हमेशा एक इन्वर्स रिलेशनशिप होता है। तो यहाँ पर अगर प्राइस ज़्यादा हो रहा है तो क्वांटिटी फॉल ही होगी, तो यहाँ पर ऑफकोर्स ये बात है इलास्टिक ये सिचुएशन हो जाती है। If the price elasticity of demand is 2, a 10% in-, increase in the price will result in dash decrease in quantity demanded. तो यार देखो प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड का फॉर्मूला लगा दो, तो प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड 2 है और उसकी जगह यहाँ पर आपको 10% इंक्रीज हो रहा है क्या प्राइस में, ओके, और यहाँ पर आपका क्वांटिटी डिमांडेड है। तो अगर मैं यहाँ पर इसको इंटू कर देता हूँ तो बेसिकली 20% हमारा आंसर आना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए 20% इज आर राइट आंसर। क्लियर है बात, ओके। अब हम लोग यहाँ पर चले जाते हैं, that is marginal utility curve of a consumer is also his. तो मार्जिनल यूटिलिटी अगर एक कंज्यूमर है तो उसका क्या होगा वो, तो देखो कंज्यूमर के पर्सपेक्टिव से देखो, यूटिलिटी का मतलब क्या है कि जब भी आप एक एडिशनल यूनिट को कंज्यूम कर रहे हो तो आपको कितना सेटिस्फैक्शन मिल रहा है। तो अगर मैं कंज्यूमर पॉइंट ऑफ व्यू से देखूँ तो वो क्या बोलेगा, क्या ये एक इंडिफरेंस कर्व है, टोटल यूटिलिटी कर्व है, सप्लाई कर्व है, डिमांड कर्व है। अगर आप ध्यान से देखते हो तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन होगा डिमांड कर्व, क्योंकि जब भी वो एडिशनल यूनिट को कंज्यूम कर रहा है तो एक तरीके से वो और, अ, डिमांड कर रहा है और एडिशनल यूनिट्स, तो यहाँ पर डिमांड कर्व हो जाता है। इलेवेंथ पे चलते हैं। इलेवेंथ पर आ जाता है that is what will be the elasticity of demand if price changes, यानी कि यहाँ पर क्या हुआ है, प्राइस चेंज हुआ है and total expenditure remains constant using total outlay method. Total outlay method का मतलब मैं बता देता हूँ, दैट इज कि जो टोटल एक्सपेंडिचर है that is equals to price into quantity. तो उसने क्या बोला है कि जो प्राइस चेंज है, uh, and total expenditure remains constant, यानी कि ये भी कांस्टेंट है। फॉर एग्जाम्पल ये 1 है, तो अगर मेरा टोटल एक्सपेंडिचर 1 है, मेरा प्राइस भी 1 है, तो मेरी क्वांटिटी क्या होगी? यहाँ पर यही पूछा गया ना, what will be the, uh, demand, elasticity of demand पूछा गया है बेसिकली। तो क्वांटिटी बेसिकली क्या होगी? तो अगर मैं ध्यान से देखता हूँ तो यहाँ पर क्वांटिटी क्या हो जाएगी, 1 ही हो जाएगी, क्योंकि सब कुछ 1 है। तो यहाँ पर यूनिट इलास्टिक जो है वो करेक्ट ऑप्शन आपका हो जाएगा, क्योंकि क्वांटिटी में भी कुछ चेंज नहीं आ रहा, that will be equal to 1। Clear है बात? आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जाता है that is increasing returns is applicable because of, increasing returns is applicable because of, यहाँ पर इंक्रीज एफिशिएंसी होती है वेरिएबल फैक्टर की, फुलर यूटिलाइजेशन होता है फिक्स फैक्टर का, इनडिविजिबिलिटी ऑफ फैक्टर्स होती है, बोथ ए एंड बी। तो यहाँ पर सिंपल सी बात है, अगर मैं बोथ ए एंड बी को लेकर के चलता हूँ, जो कि ज़्यादातर एमसीक्यू में अगर आपको बोथ ऑप्शन दिए रहते हैं कि बोथ ए एंड बी, तो ज़्यादातर वही होते हैं, मतलब ऐसा देखा है मैंने जितने भी देखे हैं। तो एक बार हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पर अगर अपन को रिटर्न ज़्यादा चाहिए तो वेरिएबल फैक्टर्स भी इंपॉर्टेंट है और फिक्स फैक्टर्स भी इंपॉर्टेंट है, दोनों का यूटिलाइजेशन फुल होना चाहिए। तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, यानी कि जो डी ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। थर्टीन पे चलते हैं, payment made to outsiders for their goods and services are called. अब देखो यहाँ पर क्या बोला गया है कि ये अपॉर्चुनिटी कॉस्ट होता है, रियल कॉस्ट, एक्सप्लिसिट कॉस्ट और इम्प्लिसिट कॉस्ट। अब इस पर मैं तुम्हें तुक्का मारना सिखाता हूँ, ठीक है। अब देखो तुक्का कैसे मारा जाता है। अगर मेरे को इसका आंसर नहीं पता है तो सबसे पहले मैं अपनी एग्जिस्टिंग नॉलेज का यूज़ करूँगा कि मेरे को इसमें से कौन से ऑप्शन का मतलब पता है। तो यहाँ पर अपॉर्चुनिटी कॉस्ट का मतलब मुझे पता होगा, मैं बहुत टाइम से पढ़ते आ रहा हूँ कि भाई अपॉर्चुनिटी कॉस्ट का मतलब होता है कि जब मैं एक ऑल्टरनेटिव चुनता हूँ तो बाकी के जो ऑल्टरनेटिव बचे होते हैं उसकी कॉस्ट को अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कहा जाता है, जो कि इससे बिल्कुल अलग है। तो ये तो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट तो हो ही नहीं सकता, ठीक है। रियल कॉस्ट पे चलता हूँ मैं, रियल कॉस्ट जैसा मैंने कुछ भी नहीं पढ़ा तो बी ऑप्शन भी नहीं हो सकता। अब दो ऑप्शन बचते हैं अपने पास, एक है एक्सप्लिसिट कॉस्ट और एक बचता है इम्प्लिसिट कॉस्ट। तो यहाँ पर देखो एक्सप्लिसिट एंड इम्प्लिसिट, और यहाँ पर क्या बोला गया, आउटसाइडर, आउटसाइड पेमेंट की गई है। अब यहाँ पर मैं देखो यार एक छोटा सा तुक्का मारने के लिए अपना एग्जिस्टिंग लॉजिक का यूज़ करूंगा कि एक्सप्लिसिट यानी कि बाहर और इम्प्लिसिट मतलब अंदर। कैसे? एक्सप्लिसिट में एक्स का मतलब हमेशा होता है, जिसकी तुम्हारी एक्स होगी तो वो हमेशा बाहर जा चुकी है। सिमिलरली एक्सपोर्ट है तो एक्सपोर्ट मतलब भी होता है सामान का बाहर जाना, तो एक्सप्लिसिट कॉस्ट का मतलब क्या होगा, कॉस्ट का बाहर लगना। तो आपने पेमेंट जब आउटसाइडर को की होगी तभी तो एक्सप्लिसिट कॉस्ट हुई होगी। तो यहाँ पर सी जो है आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाता है। क्लियर है बात? आगे बढ़ते हैं, फोर्टीन पे चलते हैं। तो यहाँ पर आता है total revenue generated from sale of output of a firm can be calculated as T R equals to P into Q, T R equals to A R into Q, T R equals to S M R, all of these. तो यहाँ पर ये तुमको पढ़ा, अगर तुमने पढ़ा होगा तो ऑफकोर्स ये बात है ऑल ऑफ दीज यहाँ पर तुमको पता होगा, करेक्ट आंसर हो जाता है। इन मोनोपोली, अगर अपन मतलब मोनोपोली की बात कर रहे हैं, एक सेकेंड, हाँ मोनोपोली की अगर बात कर रहे हैं, मोनोपोलिस्टिक कॉम्पिटिशन्स की यहाँ पर बात कर रहे हैं, A R and M R curve are downward sloping because firms can sell more by. तो यहाँ पर देखो ए आर और एम आर कर्व जो होते हैं डाउनवर्ड होते हैं, क्योंकि यहाँ पर हम लोग ज़्यादा सेल कर रहे हैं। अब तुम लोग खुद बताओ कभी भी ज़्यादा सेल कब होता है, कंज्यूमर कब ज़्यादा खरीदेगा, इसको बिल्कुल A R M R curve को हटा दो। यहाँ पर बोला गया है कि फर्म सेल मोर बाय, अगर तुम लास्ट लाइन को भी देखते हो तो जब कब सेल ज़्यादा होती है, जब हमारा प्राइस इंक्रीज होता है, जब डिक्रीज होता है, कॉन्स्टेंट होता है, all of the above. Of course ये बात है जब प्राइस लोअर होता है तब मैं ज़्यादा सेल कर सकता हूँ। तो फिफ्टींथ का बी आंसर मेरा करेक्ट हो जाता है। सिक्सटीन पे चलते हैं भाई। When M C is greater than M R, यानी कि मेरा जो मार्जिनल कॉस्ट है वो ग्रेटर देन है मार्जिनल रेवेन्यू से। कॉस्ट मेरा ज़्यादा है रेवेन्यू से, ठीक है। After producers equilibrium it means it is a profit for the firm. Producers will produce, uh, producing more will lead to decline in profit, no profit no loss, firm enjoys economic efficiency. मेरा कॉस्ट ज़्यादा है रेवेन्यू से, मेरा ज़्यादा पैसा खर्च हो गया है, मेरे को रेवेन्यू कम मिला है, तो यहाँ पर अगर मैं प्रॉफिट तो बिल्कुल नहीं हो सकता, नो प्रॉफिट नो लॉस भी नहीं, क्योंकि मुझे तो लॉस होगा अगर मैं ऐसे ही चलता रहा। फर्म एंजॉयज, uh, इकोनॉमिक एफिशिएंसी भी नहीं हो सकता, क्योंकि कैसे इकोनॉमिक एफिशिएंसी आएगी। तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा कि यहाँ पर मेरा प्रॉफिट डिक्लाइन होगा, क्योंकि मेरी कॉस्ट ज़्यादा है रेवेन्यू कम है, ठीक है। तो बिल्कुल ईजी तरीके से समझा दिया है, आगे बढ़ते हैं। सेवनटीन क्वेश्चन आ जाता है, the claim that other things being equal the quantity supplied of a good rises when price of a good rises and vice versa is known as. तो यहाँ पर कौन सा ये होता है, तो आई होप सो इसका आंसर हर बच्चे को पता होगा कि इसको क्या बोला जाता है, लॉ ऑफ सप्लाई बोला जाता है। क्लियर है बात कि यहाँ पर क्वांटिटी सप्लाइड की बात की जा रही है, तो क्वांटिटी सप्लाई आप जितना करते हो और जो भी गुड राइजेज होता है उनका एक अच्छा खासा रिलेशनशिप होता है, ठीक है। ओके, आगे बढ़ जाते हैं। A firm will supply more quantity of a commodity, यानी कि जो फर्म है वो ज़्यादा क्वांटिटी अगर सप्लाई करती है कमोडिटी की एट सेम प्राइस और even at a reduce price, the firm wants to maximise profit, maximise social welfare, maximise sales, maximise wealth. अब देखो सोशल वेलफेयर तो हो नहीं सकता, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, सेल्स कर रही है, प्रॉफिट कर रही है। देखो प्रॉफिट यहाँ पर होने के चांसेस हैं कि नहीं ये सोचो, तो प्रॉफिट तो यहाँ पर नहीं हो सकते क्योंकि रिड्यूस कर दिया उसने प्राइस, तो उसको प्रॉफिट होने के चांसेस तो ज़्यादा नहीं है। वो यहाँ पर सेल्स को मैक्सिमाइज करना चाहती है, वेल्थ तो नहीं हो सकता। सेल्स ही यहाँ पर जो है करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा एटीन्थ का सी, बिकॉज उसको सेल्स बढ़ाना है इसलिए उसने प्राइस रिड्यूस कर दिया, तो वो हो जाता है। जब आपकी दुकान के सामने फिफ्टी परसेंट ऑफ लिखा रहता है यानी कि वो सेल्स बढ़ाना चाहते हैं, ठीक है। If a firm supply increases due to application of improved technology, this is known as. तो यहाँ पर मेरा जो सप्लाई है वो इंक्रीज हो रहा है, सप्लाई इंक्रीज होता है बिकॉज ऑफ टेक्नोलॉजी। तो यहाँ पर मैं इसको क्या बोलूँगा, expansion in supply, contraction in supply, increase in supply, increase in quantity supply. तो यार देखो यहाँ पर ये तो मतलब थोड़ा सा अजीबो गरीब टाइप का क्वेश्चन है, तो यहाँ पर <laughs> एक्सपेंशन बोलेंगे, ये तो इंग्लिश का क्वेश्चन लग रहा है मुझे, एक्सपेंशन बोलेंगे, इंक्रीज बोलेंगे, क्या बोलेंगे। कॉन्ट्रैक्शन ऑफ सप्लाई तो हो नहीं सकता क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट मतलब वो हो जाता है। तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन आपका जाएगा इंक्रीज इन सप्लाई, ठीक है। ये चीज़ थोड़ा सा याद रखना कि इसको इंक्रीज इन सप्लाई बोलते हैं। Indian government is focusing on make in India programme, तो ठीक है फोकस कर रही है, which is lead to significant improvement in technology, technology improve हुई है। What will be its impact on supply of goods, supply of goods पर क्या इफेक्ट पड़ेगा, इंक्रीज होगा डिक्रीज होगा। तो ये बिल्कुल ऊपर वाले क्वेश्चन जैसा ही था कि अगर टेक्नोलॉजी अच्छी होती है तो क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर सप्लाई जो है वो इंक्रीज हो जाएगी, तो ट्वेंटी का आपका ए ऑप्शन हो जाता है।
Dash is a situation of the market in which demand of a commodity is exactly equal to its supply corresponding to its price. यानी कि मेरा जो डिमांड है that is exactly, uh, equal to its supply. क्या होगा? एक कंज्यूमर इक्विलिब्रियम होगा, प्रोड्यूसर्स होगा, मार्केट इक्विलिब्रियम होगा, बैलेंस ऑफ ट्रेड होगा। तो ऑफकोर्स ये बात है बैलेंस ऑफ ट्रेड तो बिल्कुल नहीं हो सकता, इक्विलिब्रियम ही होगा, प्रोड्यूसर का हो नहीं सकता क्योंकि दोनों इक्वल में है। तो यहाँ पर सिंपल सिंपल बोलूँ तो यहाँ पर सी ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, मार्केट इक्विलिब्रियम। मार्केट इक्विलिब्रियम क्यों होगा? क्योंकि मार्केट में ही डिमांड और सप्लाई इक्वल है, तो ऑफकोर्स ये बात है मार्केट इक्विलिब्रियम हो जाएगा। 21 का सी। Monopolistic competition combines the features of the following market. तो यहाँ पर मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन में क्या आता है? परफेक्ट कंपटीशन है, monopoly, monopoly and oligopoly, okay, perfect competition, oligopoly and perfect competition, monopoly and oligopoly. तो देखो यार इसको ओलिगोपॉली बोलते हैं कि ओलिगोपॉली, मुझे नहीं पता, मैं ओलिगोपॉली डिसाइड करता हूँ, ठीक है। अब देखो सबसे पहले बात है मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन का मतलब होता है एक बंदा, एक बंदा ही राजा होता है पूरे मार्केट का। अब अगर मैं परफेक्ट कंपटीशन एंड मोनोपोली को छोड़ करके बाकी ऑप्शन देखता हूँ, यानी कि बी, सी और डी को देखता हूँ, तो यहाँ पर ओलिगोपॉली बहुत ज़्यादा यूज़ हुआ है तीनों में। और ओलिगोपॉली का मतलब होता है कि जब मैं जहाँ पर स्मॉल नंबर ऑफ कॉम्पिटिटर्स होते ही होते हैं, मतलब स्मॉल नंबर ऑफ पीपल और वो कुछ चीज़ बेचने की कोशिश कर रहे हैं, तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? परफेक्ट कंपटीशन एंड, uh, मोनोपोली। क्यों हो जाएगा? क्योंकि यहाँ पर सिर्फ एक बंदे की बात की गई है, ठीक है, ओके। और जहाँ पर मोनोपोली होता है वहाँ पर परफेक्ट कंपटीशन होता ही होता है, ठीक है, okay. Which of the following is are the feature of monopolistic competition? तो मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन के क्या फीचर्स होते हैं? प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन होता है, सेलिंग कॉस्ट होता है, बोथ ए एंड बी। अब देखो यार प्रोडक्ट डिफरेंशिएट नहीं होगा तो फिर एक बंदा कैसे ही बेचेगा, ठीक है। आज के टाइम पर मोनोपोलिस्टिक क्या है अब याद नहीं यार एग्जाम्पल, बट ठीक है, अगर तुम्हारे जगह पर एक ही बंदा मोमोज बनाता है और बाकी सब लोग पिज़्ज़ा बना रहे हैं, तभी तो उसका एक प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन हुआ, तभी तो उसने मोनोपोली यहाँ पर ली है, ठीक है। जियो ने क्या किया था, फोर जी नेटवर्क बहुत ही कम प्राइस पे लेकर के आया था, तो सिर्फ वही ये चीज़ कर रहा था, और उस टाइम पे फोर जी भी शायद सबसे पहले जियो ही लेकर के आया था, तो यहाँ पर उसका प्रोडक्ट डिफरेंशिएट हुआ तो वो एक मोनोपोली खेल गया, समझ में आ रहा है। और बी हो जाता है सेलिंग कॉस्ट, ऑफकोर्स ये बात है सेलिंग कॉस्ट क्या कॉस्ट रख रहे हो वो भी यहाँ पर डिपेंड करता है, तो यहाँ पर बोथ ए एंड बी जो है राइट आंसर हो जाते हैं। ट्वेंटी फोर्थ पर चलते हैं, तो ट्वेंटी फोर्थ पर जाता है the supply caused by binding a price floor will be greatest if. तो अगर मैंने यहाँ पर बाइंड किया है प्राइस फ्लोर को, will be greatest if demand is inelastic and supply is elastic, supply is inelastic and demand is elastic, both supply and demand are elastic, both supply and demand are inelastic. तो यहाँ पर प्राइस फ्लोरिंग की बात की गई है, तो हम सब लोग जानते हैं कि यहाँ पर जो करेक्ट आंसर आएगा जब सप्लाई और डिमांड दोनों इलास्टिक होते हैं वहीं पर हम लोग प्राइस फ्लोर को ग्रेटेस्ट बोलते हैं। क्लियर है बात, ठीक है, ओके। ट्वेंटी फिफ्थ पे चलते हैं। Black marketing is a situation in which the control commodity sold at the price dash then the price fixed by the government. तो देखो यार हम सब लोग जानते हैं यहाँ पर ब्लैक मार्केटिंग, अब देखो यहाँ पर तुक्का मारता हूँ मैं फिर से, तो तुक्का मारने की कोशिश कैसे करेंगे कि यहाँ पर ब्लैक मार्केटिंग है, ब्लैक मार्केटिंग ब्लैक मनी से रिलेटेड कुछ चल रहा है। तो ब्लैक मार्केटिंग मतलब यही होगा कि कुछ भाई उल्टी सीधी चीज़ कर रहे हैं, ठीक है। जब यहाँ पर कंट्रोल्ड कमोडिटी सोल्ड, अब कंट्रोल्ड कमोडिटी का मतलब क्या है कि उसका प्राइस कहीं ना कहीं गवर्नमेंट ने फिक्स किया है, जो कि यहाँ पर लिखा भी हुआ है, और हमने क्या किया है उससे लो पर बेचा है, तो ये तो नहीं हुआ ना कुछ, मतलब ये तो गद्दारी हुई नहीं। तो यहाँ पर गद्दारी कब होगी, जब हम लोग हायर प्राइस पर बेचेंगे, यानी कि गवर्नमेंट ने बीस रुपये फिक्स किया था, हमने पच्चीस पर बेच दिया, तभी तो ब्लैक मार्केटिंग होगी। तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर क्या जाएगा, हायर। कहाँ गया भाई, ओके, तो ए ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाता है।